ये स्टोरी है महराष्ट्रों से आये गाउ के एक लड़के की पिता जी खेती करते थे पर वो चाते थे कि मेरा बेटा मेरे जैसी खेती ना करके बड़ा होकर एक बड़ा आदमी बने लड़का भी हमेशा अपने खयालों में खोया रहता था सुन्चरत शिक्षाही मनिश्च को बड़ा आदमी बना दिये उचे सपने देखने वाले ही उचा काम करते हैं समय बीटता चला गया अपने सपने पूरे करने के लिए लड़का काउ से शहर की तरब बढ़ने लगता है शहर की लैप्स्टर उसे बहुत सरे अनुभव देने लगी पूरा शहर अपने में ही मस्त था पर उसे मालूम था कि अपने पिताजी गाउ में खेती करते जब तक मैं कुछ हासिन नहीं करता तब तक मेरे घर की गरीबी भट नहीं सकती जैसे देसर बीन साल में तो उसने सोचा कि में एक छोटा बिजनेस चालू करता हूँ उसका नेचर गाउ जैसा प्यारा और नॉलेज शहर जैसा गहरा था इसी वज़ों से वो बिजनेस में तरक्य करने लगा था इन दो खुबियों ने उसे शहर का सबसे बड़ा बिजनेसमैन बना दिये यहीं पूरी कहानी थी